Namaskar Doston, EVM को लेकर विपक्षी दल लगातार Bharatiya Janata Party पर हमलावर हो रहे हैं। विपक्षी दल आरोप लगाते हैं कि भाजपा EVM में सेटिंग करके चुनाव जीतती है। ऐसे कई दावों के बीच अब Bharatiya Janata Party के लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है, क्योंकि देश के कई बड़े संगठन दिल्ली के Jantar Mantar की तरफ कूच कर चुके हैं। हजारों की संख्या में ये लोग चुनाव आयोग के खिलाफ Jantar Mantar पर पहुंचकर प्रदर्शन कर रहे हैं। ये देखिए, ये तमाम तस्वीरें दिल्ली के Jantar Mantar से सामने आई हैं। हाथों में झंडे और बैनर पकड़े इन सभी लोगों की सिर्फ एक ही मांग है कि चुनाव आयोग EVM को हटाकर बैलेट पेपर से चुनाव करवा दे, ताकि जितनी भी गलतफहमियां हैं वो सब साफ हो जाएं। दोस्तों, एक बड़ी तैयारी देश भर में चल रही है। EVM को हटाने के लिए ये पूरी तैयारी चल रही है। अब सोशल मीडिया से लेकर जमीनी स्तर पर भी EVM को हटाने के लिए मोर्चा खोला जा रहा है। एक तरफ Jantar Mantar पर हजारों की संख्या में आम जनता प्रदर्शन कर रही है, तो वहीं सोशल मीडिया पर भी इसको लेकर लगातार आवाज उठाई जा रही है। सोशल मीडिया पर हैशटैग चुनाव आयोग पर महामोर्चा ट्रेंड हो रहा है। गोदी मीडिया इतने बड़े प्रदर्शन पर दोस्तों भले ही चुप्पी साध कर बैठी हो, बिहार में सत्ता परिवर्तन की खुशियां मना रही हो, लेकिन सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलाकर जनता खुद इस प्रदर्शन को राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाने की कोशिश कर रही है। सोशल मीडिया पर जनता क्या कुछ कह रही है, आपको ये भी देखना चाहिए। विनायक मंदाविया कह रहे हैं कि EVM हटाओ, किसान और जमीन बचाओ। वमन मेश्राम कह रहे हैं कि आज सड़कों पर उतरा मूल निवासियों का जन सैलाब, हम इस देश से इस मनुस्मृति रूपी EVM को हटाकर रहेंगे जिसने हमारे हक अधिकारों को छीना है और हमें गुलाम बनाने का काम किया है। दोस्तों, दिनेश प्रजापति का कहना है कि चुनाव आयोग हजारों करोड़ रुपए चुनाव पर खर्च करता है। सरकार और चुनाव आयोग मिलकर देश के लोकतंत्र को मारने का काम कर रहे हैं। ये बंद होना चाहिए। माननीय सुप्रीम अदालत को आगे आना ही होगा, अन्यथा देश के होने वाले लोकतांत्रिक संवैधानिक नुकसान के लिए वो भी जिम्मेदार हैं। दोस्तों, EVM को लेकर अब तक कई नेताओं ने कई तरीके के दावे किए हैं। इससे बड़ी आसानी से हैक किया जा सकता है, ये भी कहा जा रहा था, जिसका वीडियो भी शेयर किया गया। हाल ही में कांग्रेस के दिग्विजय सिंह ने कहा था कि ये लोग कुछ सीटों पर EVM से खेल करते हैं ताकि किसी को कोई शक ना हो। अब कांग्रेस महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने भी एक बहुत बड़ा आरोप लगाया है। उनका कहना है कि EVM बनाने वाली company Bharat electronics limited BEL में BJP के पदाधिकारी डायरेक्टर के रूप में काम कर रहे हैं, तो फिर ये सुरक्षित कैसे हो सकता है। इस बीच भारत मुक्ति मोर्चा, EVM हटाओ, संयुक्त मोर्चा जैसे तमाम संगठन मिलकर जिस तरीके से लोकसभा चुनाव से पहले इतनी बड़ी तादाद में Jantar Mantar पर EVM और चुनाव आयोग को लेकर आवाज उठा रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं सरकार की चिंताएं जरूर बढ़ सकती हैं। EVM पर अब चुनाव आयोग को कोई बड़ा फैसला लेना ही पड़ सकता है। आपको क्या लगता है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।